अगर आपको गार्डनिंग करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, देखभाल का टाइम नहीं है और आप थोड़ी सी टेंशन भी कम ही लेना चाहते हैं तो एक टेंशन फ्री प्लांट को उगाइए। ये है चाइनीज़ वायलेट। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. Hindi में इसको लवणवल्ली के नाम से जानते हैं। सुना है कि ये सांप के काटने पर इसका इलाज भी किया जाता है पत्तों से, फूलों से। इसमें ये वायलेट कलर के यानी बैंगनी कलर के लाइट फूल आते हैं और इसमें सफ़ेद फूल भी आते हैं। और वैरायटी इसकी ये ग्रीन भी होती है और एक वेरीगेटेड वैरायटी भी अभी मैं आपको दिखा दूँगी और साथ में इसके कटिंग लगाने का तरीका भी दिखाऊँगी। देखिए ये जंगल लुक की तरह बढ़ता है और इसकी टाइप ये है कि ग्राउंड कवर क्रीपर है। स्पेशीज़ इसकी सत्तर से भी ज़्यादा हैं, हाइट इसकी दो से तीन फीट तक बढ़ जाती है। Plants English name asystasia gangatica है। इसका गंगा नदी के नाम पर नाम पड़ा। नेटिव इसका इंडिया और अफ्रीका। लोकेशन जानेंगे तो फुल सनलाइट। देखिए यहाँ टेरेस गार्डन पर मैंने रखा हुआ है। अगर इसको बालकनी पर रखते हैं तो कलर्स चले जाते हैं। ये देखिए एक प्लांटर में, छोटे बड़े प्लांटर में किसी में भी बहुत आसानी से लग जाता है। बहुत प्यारा प्लांट है, फ्लावरिंग प्लांट हो जिसमें सीड्स भी मिल जाए, कटिंग भी लग जाए तो ऐसा प्लांट लगाते में कोई टेंशन नहीं होती है। कोई बिगिनर्स भी इस प्लांट को आसानी से लगा सकता है। और मिलने की जगह क्या, किसी के यहाँ लगा हो तो थोड़ी सी कटिंग ले आइए या बीज ले आइए। और नर्सरी पर मिलेगा या नहीं मिलेगा नहीं मालूम, अगर आप देख लीजिए कि आपको कहाँ मिलेगा। तो ये देखिए थोड़ा सा ये सनलाइट में था और थोड़ा सा ये शेड में था। जहाँ जहाँ इसको धूप पड़ गई वहाँ वहाँ वेरिगेशन इसका आ गया और जहाँ धूप नहीं पड़ी वहाँ ये ग्रीन ही कलर रहा। और हाइट देखिए इस तरह से बढ़ती है। तो जब हम इसकी प्रूनिंग करते हैं और कटिंग से लगाते रहते हैं तो फिर ये बुशी रहता है। बरसात का पानी इस पर पड़ते ही ये एरियल रूट निकालने लगता है और अगर ज़मीन पर भी पड़ा होगा, डोरमेट होगा या कागज़ होगा, उस पर ही इसकी जड़ें फैलती जाती हैं। इसमें मनी प्लांट की तरह एरियल रूट्स आती हैं। तो मैं आ गई हूँ अपनी बालकनी पर। यहाँ पर मैंने एक हैंगिंग बास्केट में इस प्लांट को लगा रखा था। टेरेस पर तो मैंने दिखा दिया कितने प्यारे कलर थे। अब हैंगिंग बास्केट का हाल देखिए, बहुत ज़्यादा गर्मी में ये थोड़ी मुरझाई मुरझाई सी हो गई थी और पत्ते सब झड़ गए थे। जैसे ही बारिश का पानी रेलिंग से जैसे बौछार से आता है ना, तो इसमें मिलने लगा तो ये फिर से हरी होने लगी। लेकिन मजबूत टहनियाँ नहीं हैं क्योंकि यहाँ इसको सनलाइट नहीं मिल रही है। और ये देखिए इसमें जो नॉट्स है ना, बस यहाँ से आप कट कीजिए और लगा दीजिए। बहुत ही ईजीली ग्रोइंग प्लांट है। इसके वेरिएशन आप देख सकते हैं, ये जब जंगले के बाहर गया रेलिंग के तो वहाँ इसको धूप लगी, वहाँ तो इसमें वेरिएशन आया वाइट वाइट, लेकिन ये प्लेन ही रहा जो इस प्लास्टर के नीचे था। तो देखिए इसके कलर, लेकिन कितनी शाइनी पत्तियाँ हैं। सॉरी, शाइनी पत्तियाँ हैं इसकी और ये देखिए इसका वेरिएशन कितना खूबसूरत है। तो इस प्लांट को तो लगाना बनता ही है। ऑर्नामेंटल भी है, साथ में फ्लावरिंग प्लांट भी है और इजी टू ग्रो है और बहुत कम फर्टिलाइज़र में चलता है। इसकी फ्लावरिंग मैंने ज़्यादातर विंटर्स में देखी है और अभी तो इसके ग्रोइंग टाइम है, यानी कि रेनी सीज़न। तो इसको आप कटिंग से ग्रो कर लीजिए, आसानी से ग्रो हो जाएगा। तो मैंने ले ली है इसकी कुछ कटिंग्स, आप छोटी बड़ी जैसे भी, पर मेरे हिसाब से तो टॉप की आप कटिंग्स ले लीजिए छोटी छोटी सी दो से तीन इंच की। और एक वेल ड्रेन सॉइल बनाइए, क्योंकि हर प्लांट को एक वेल ड्रेन सॉइल चाहिए होती है। और मिट्टी को वेल ड्रेन बनाने के लिए उसमें रिवर सैंड मिलानी ही पड़ती है। तो आप सिक्सटी परसेंट गार्डन सॉइल ले लीजिए, मिट्टी ले लीजिए और फिर उसमें आपको ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट कोई भी और ट्वेंटी परसेंट रिवर सैंड मिला दीजिए। और इस तरह से नॉट के नीचे से थोड़ा सा आप कट कीजिए। छोटे छोटे से टुकड़े भी ले लेंगे ना नॉट नॉट भर के, तो बस ये इजीली ग्रो हो जाएगा। तो आप यहाँ से कट कीजिए और इस नॉट को आपको मिट्टी के अंदर दबाना होगा। तो मैंने ये देखिए रूट्स आ रही है ना इसमें, इसको अच्छा पानी में भी बहुत आराम से ग्रो कर सकते हैं, उसके अंदर भी बहुत खूबसूरत लगता है। एक बार मैंने पानी के अंदर रख दिया था, बड़ी प्यारी सी जड़ें आ गई थी और फिर मैंने उसको पानी में नहीं निकाला, कलियां बनी थी तो ब्लूमिंग भी होने लगी थी। ये देखिए मैंने नॉट्स लिए हैं। अब इसको इस तरीके से एक नॉट को भी आप मिट्टी में दबा दीजिए, थोड़ा सा कटिंग को तिरछा रखिए और काफ़ी सारी कटिंग एक ही कंटेनर में लगा देंगे तो ये इजीली ग्रो हो जाएगा। ऊपर से मैंने थोड़ा सा मिट्टी डाल दी और दबा दिया। अब टाइम है इसका हल्की सी वाटरिंग करने का। पानी इतना शुरू में दे दीजिए कि ड्रेनेज होल से निकलने लगे और उसके बाद मैं यहीं पर बालकनी पर ही इसको टांग दूंगी, क्योंकि कटिंग लगाने के तुरंत बाद ही सनलाइट में नहीं रखना चाहिए। जड़ें होती नहीं हैं और पत्ते और टहनियाँ जो होती हैं वो तेज़ धूप में रख देने से सड़ जाती हैं, लेकिन जब तक ये थोड़ा नमी में रहेंगी सूखेंगी नहीं और इसको पानी भी मिलता रहेगा। और एक हफ्ते के अंदर इसमें रूटिंग हो जाएगी, तब आप इसको सनलाइट में रख दीजिए। एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।